Twenty one number question देखो इसमें क्या बोला है? A box of constant volume C is to be twice as long as its wide. The cost per unit area of material on the top and four sides is three times the cost for bottom, the most economical height of the box. Most economical height पूछी है हमसे। मैं क्या करूँगा इसके अंदर? देखो, सबसे पहले तो है ना, आप लेंथ को मान लो twice as long as its wide तो विड्थ है ना जो ब्रेथ को एक्स नाम दे दो। लेंथ हो जाएगी आपकी टू एक्स और जो हाइट है ना आपकी तो स्मॉल एच नाम दे दो। ठीक है? अब देखो सी जो है आपका वॉल्यूम वो किसके बराबर हो जाएगा? Two x into x into h तो एच जो होगा वो कितना होगा? C upon two x square हो जाएगा। C upon two x square ये आपकी हाइट हो गई। अब c upon two x square ये मेरी हाइट हो गई तो इसके बाद में मेरे को क्या करना है? देखो cost per unit area per unit area की जो कॉस्ट है ना, वो बेस के तो ऊपर जितना भी कॉस्ट खर्च हुआ है उसका तीन गुना है। बाकी साथ बाकी सारे जो फोर वॉल्स और टॉप को अगर मैं देखूँ तो। तो देखो अकॉर्डिंग टू क्वेश्चन अब यहाँ पर है ना रेट तो हमें दी नहीं है तो हम एरिया के ऊपर ही पूरी बात कर लेते हैं। तो देखो टॉप जो होगा टॉप वो किस किस से मिलकर के बना होगा? टॉप और बॉटम बेस और एल और बी से बने होते हैं तो टू एक्स इंटू एक्स एक तो ये हो गया। अब ये कितनी बार होंगे? देखो हाइट और ब्रेथ और हाइट और लेंथ दो दो बार होंगे। तो two h x plus h into two x ये किसके बराबर होगा? Three times two x into x के बराबर। क्यों? क्योंकि बेस पे जो पैसा खर्च हुआ है वो तीन गुना है, बाकी सारी मतलब बेस के ऊपर जो पैसा खर्च हुआ है ना, अगर उसका तीन गुना करूँगा तो चारों वॉल्स का और टॉप का ये मतलब कॉस्ट निकल जाएगा। तो देखो कितना होगा यहाँ पे? टू एक्स स्क्वायर कितना हो गया? थ्री एच एक्स यानी कि six h x six x square. तो six times of h x equal to में four times of x square. X से ही एक्स गया तो एच का वैल्यू कितना गया? Two by three of x. H का वैल्यू कितना गया? Two by three of x. ठीक है, ये बात समझ में आ गई। अब देखो हमें क्या करना है, मोस्ट इकोनॉमिकल हाइट पता करनी है। तो जो कर्व टोटल सरफेस एरिया है ना, total surface area, total surface area को मिनिमम कर देते हैं अपन, क्योंकि कॉस्ट जो है वो जितना बड़ा एरिया होगा उतना ज़्यादा कॉस्ट होगी। मोस्ट इकोनॉमिकल सेक्शन के लिए हमें कम से कम कॉस्ट करनी है। तो देखो two times two x into x, x into h, two x into में एच, ये निकलेगा।
तो ये आ गया मेरे पास two x square h x into h x three times h x. अब देखो एच का वैल्यू क्या था मेरे पास? एच का वैल्यू कितना था? C upon two x square. तो एच का value c upon two x square put कर दो यहाँ पे। C upon two x square into में एक्स। तो अब ये तो कैंसिल हो गया आपका, एक एक्स है ये एक्स, तो ये निकलेगा मेरे पास two times two x square three c upon two x, three c upon two x. तो यहाँ से टू एलसीएम ले लो, टू का अंदर मल्टीप्लाई कर दो ना, four x square plus three c upon x, four x square plus three c upon में एक्स। तो ये आ गया मेरे पास एस। अब इसको मिनिमाइज करना है, ठीक है, सी तो कांस्टेंट है ही, तो डिफ्रेंशिएट करो तो d s d s by d x, x का डेरिवेटिव कितना हो जाएगा ये eight x minus three c upon x square minus three c upon x square. तो इसको जीरो के इक्वल इक्वेट कर दो यहाँ से आप, जैसे आपने जीरो के इक्वल इक्वेट किया तो कितना आएगा eight x equal to three c upon में एक्स स्क्वायर। तो एक्स क्यूब इक्वल टू कितना हो गया थ्री सी बाई एट हो गया। एक्स क्यूब का वैल्यू कितना हो गया थ्री सी बाई एट, तो एक्स का वैल्यू कितना हो गया थ्री सी बाई एट का whole power one by three, three c by eight का whole power one by three. अब एक्स का value three c by eight का पावर वन बाई थ्री हो गया, तो मैं इसके अंदर क्या करूँगा, इसके अंदर मेरे को हाइट निकालना है ना, तो देखो आपके पास रिलेशन पड़ा हुआ है, आपके पास रिलेशन पड़ा हुआ है हाइट और इसके अंदर, ठीक है, तो इसका वैल्यू आपका आ जाएगा।